Hello everyone, welcome और welcome back. तो आज हम बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि ramsar sites के बारे में है। Those people who have their one day competitive exams around the corner, उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो लोग डिस्क्रिप्टिव एग्जाम्स देते हैं, बाकी भी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। 11 more wetland sites get Ramsar tag, tally rises to 75। मतलब अभी तक हमारे पास 64 ramsar sites थे और अब 11 और रामसर, 11 और बेसिकली wetland साइट्स जो हैं वो रामसर टैग मिल गया है उनको, और अब हमारी टैली 75 पे है। अब India में 75, अ, ramsar sites हैं जो कि एशिया में हाईएस्ट नंबर है। लाइक एशिया में India has the highest number of Ramsar sites as of now. What are wetlands, पहले इसके बारे में ही बात कर लेते हैं। तो एक wetland एक ऐसा इकोसिस्टम होता है जो कि पानी से भरा रहता है, इधर परमानेंटली और सीजनली, या तो सालों साल उस पर पानी रहेगा या फिर सीजनली एज ऑफ कई मंथ्स तक उस पर पानी रहता है, वो एक wetland बोला जाता है। ओके, अब ramsar sites क्या होती है? ramsar site बेसिकली एक ऐसी wetland साइट होती है जिसको कि इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस का माना जाता है अंडर ramsar convention. इसको द कन्वेंशन ऑन wetlands भी बोला जाता है। ये इंटर गवर्नमेंटल, अ, एनवायरमेंटल ट्रीटी, अ, है जो एस्टैब्लिश करी गई थी 1971 में यूनेस्को के द्वारा। इसको रामसर नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि ये हुई थी in the city of Ramsar in Iran और साइन करी गई थी ऑन सेकेंड फरवरी, अ, 1971 को। कुछ और फैक्ट्स में की मैं बात कर लेती हूँ अबाउट ramsar convention. ये कन्वेंशन साइन तो 1971 में हो गया था but it, uh, came into force in 1975। Okay, अब इसमें 9 क्राइटेरिया होते हैं बेसिकली, जो कि जिनमें से अगर एक भी कोई भी wetland फुलफिल कर जाए उसको हम ramsar sites की लिस्ट में डाल देते हैं। इनमें से कुछ है जैसे कि अगर, अ, किसी wetland में एंडेंजर्ड और क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पेशीज़ रहती हैं, या फिर कोई wetland, अ, 20,000 से ज़्यादा जो वाटर बर्ड्स होती है उनका घर हो, तो ऐसे ही कुछ 9 क्राइटेरियाज हैं। अगर उनमें से कोई एक भी क्राइटेरिया फुलफिल करती है कोई भी wetland, we will consider that wetland as a Ramsar site. मतलब पहले वो, अ, रिकग्नाइज करी जाएगी, अ, internationally and then we will consider that site as a Ramsar site. Okay, और अगर हम बात करें बेनिफिट्स की कि अगर किसी wetland को ramsar site बना दिया गया तो उसके बेनिफिट्स क्या होंगे, बेसिकली कोई ऐसा एज सच कोई बेनिफिट नहीं होता, it's just based upon national action and international cooperation. मतलब जो नेशनल जो गवर्नमेंट होती है उस कंट्री की, वो उस wetland का ध्यान रखे, उसका ध्यान जाए कि इस wetland को हमें कंजर्व करना है। ओके, और अगर उसमें उसको कंजर्व करते time if they need any, uh, help from the international governance then they can do so. Internationally भी कोऑपरेट करेंगे लोग to conserve that site. Okay, तो यही बस बेनिफिट होता है बेसिकली।
अब India जो है वो 1982 में इसका मेंबर बना था और 1982 से 2013 तक हमारे पास सिर्फ 26 साइट्स थी जो कि ramsar sites की लिस्ट में थी, लेकिन फ्रॉम 2014 टू 2022 हमने 49 और additions कर लिए हैं ramsar sites में। ओके, अब जो 11 न्यू साइट्स ऐड हुई हैं उसमें से 4 साइट्स तमिलनाडु में हैं, 3 ओडिशा में, 2 जम्मू कश्मीर में, 1 मध्य प्रदेश में और एक ही महाराष्ट्र में। अब जो लेटेस्ट जो additions हुए ramsar sites में उनकी बात कर लेते हैं। तमिलनाडु में जो मैंने 4 बताई वो हैं Chitrangudi bird sanctuary, Suchindram Theroor wetland complex, Vaduvur bird sanctuary and Kanjirankulam bird sanctuary. तो ये 4 नए एडिशन हैं इन तमिलनाडु। इसके साथ साथ मैं एक और स्टैटिक आपको नॉलेज दे देती हूँ कि फिलहाल as of now Tamil Nadu has the maximum number of Ramsar sites, that is 14. Tamil Nadu has 14 number of Ramsar sites, followed by UP which has 10. Okay, तो ये स्टैटिक का सवाल बन सकता है, इसलिए मैंने बता दिया आपको। Then we come to Odisha, उसमें 3 लेटेस्ट additions हुए हैं, Tampara lake, Hirakud reservoir and Ansupa lake. Okay, फिर जम्मू एंड कश्मीर में Hygam wetland conservation reserve, Shalbugh wetland conservation reserve और महाराष्ट्र में थाने क्रीक, मध्य प्रदेश में Yashwant Sagar. So these were all the wetlands that has been added to the list of Ramsar sites basically. And as of now world में twenty two thousand four hundred sixty six Ramsar sites हैं। और yeah, so that was all for today's video. I hope you like this. If you did, then please give a thumbs up and don't forget to subscribe on this channel. And I'll see you in the next video. Till then, stay happy, healthy and bye.